नमस्कार, Welcome to my kitchen, मैं हूँ Manisha, आज मैं आपको एक बहुत अच्छी चीज बताने आई हूँ दोस्तों, जो है बची हुए ग्रीन टी से एक नया चीज में बनाऊँगी, जो है आलतार जी हाँ दोस्तों, जो ग्रीन टी हम लोग पीते हैं, आप सबको पता है कितनी हमारे लिए ह आलता बनाने बताऊंगी दोस्तों, आलता हमारे हिंदू रेलिजम में एक पोला संगार में आता है, इसके बिना हमारी कोई भी पूजा, जैसे कि हम दुर्गा पूजा, चट पूजा या और भी कोई चोटी बड़ी पूजा होती है उसके बिना अधूरी होती है और शादी पासविडा लरी तो इसके बना हो ही नहीं सकती है तो एतना अहम चीज है इसके साथ हम्मारे चोटे-चोटी प्रोब्लम्स है ये जिसकंना पडता है ज्यों कि है कच्चे कलर और जीकर इंह applie से लन आखता है तो हम चैब भी इसे लगाते हैं तो हमारे जो श् encompass होते हैं या तो चलिए हम चुरू करते हैं अपना हुमेड आलता बनाना और दोस्तों आज के बाद आप ग्रीन टी रहे के सज़पने लिए यहां पे दो बड़ी चम्मज शुगर लिया हुआ है ग्रीन टी का इस्तेमाल किया है यह देख सकते हैं यह वाले ग्रीन टी है ओर यह झो पड़ी जाए परेपर में सुखाया तो सुखने के बार हो गई इसको आमने दो बड़े चम्मस लिया है आप चाहे तो आप भी ले सकते हैं और इस इंदर इसके अंदर इसी को डाल के हमने कलर बनाना है तो इसको हम डाल देंगे तो कलर हमारा बहुत ही अच्छा ब्राइट कलर आएगा इतनी सारी चीजों से हमें यालता त्यार करना है इसके लिए चाहिए हमें एक तीन का दिबा तो सबसे पहले हमें इसमें यह डिबा लेंगे इसके अंदर हमें डालना है यह अपना जो शुगर है दो चमच और इसके अंदर हम मिलाएंगे ग्रीन टी धुलिए है जो भी जगा भनानी अभुआ है इस दिब्बे के अंदर हमने सबसे पहले अपना यह ग्रीन टी और सुगर वाला जो मिक्सचर था उसको डाला है इसके अंदर हमें जगा बनानी है थोड़ी सी उसके बाद इसमें हमें कप लगाना है अब हम डालेंगे इसके उपर अपना ये जो एक कटोरी है छोटी सी इसको रखना है और उसके उपर हम ये पानी का बाउल रखेंगे आप देख सकते हैं ये आईस वाला पानी है अब हम चलते इसको गैस के उपर ये आप देख सकते हैं मैंने गैस ओन करी इसके उपर हमने के स्टैंड लगाया जिससे हमारा जो ये डिबबा है वो अच्छे से सेट हो जाए और हमने आज को एकदम फूल किया है अब हम करीब 2-3 मिनट का वेट करते हैं आप देख सकते हैं 2 2-3 मिन रिनट हो और कितना ज्यादा स्टैंड मारी बाहर आ रही है और उतनी स्टैंड उसमें अंदर इकठा हो जाएगी इसको अच्छे से आपने पुस कर नहीं आ बहुत ज्यादा स्टीम आने हारी है तो वित्स पुस कर दिया हमने आज को थोड़ा कम कर दिया है आपको म जब यह ठंडा हो जाएगा यानि कि 5-10 मिनट फिर इसको बाद हम देखेंगे कि कितना आलता हमारा रेडी हुआ देखें करीब हमारा 10-5 मिन हो गया है और यह बिलकुल ही ठंडा होगे इसको वहां से चू सकते हैं इसको निकाल दिया है आप देख सकते हैं इसके अंदर से हम निकालेंगे यह आप देखें यह हमारे इतनी जो लिक्विट आलता है बिलकुल यह तयार है आप देख सकते हैं यह लिक्विट आलता इसको हम रख देते हैं इसको डिबे को हम साइड पर रखेंगे फिर से यूज करेंगे और यह बाउल लेते हैं इसके अंदर हमने यह जो हमारा यह सिंदूर है आप देख सकते हैं यह सिंदूर से हमने इसको लिया इसके अंदर यह अब इसके अंदर हम डालेंगे ये आलता ये थोड़ा सा इसके अंदर मिला लेंगे और ये बाकी उठाके हमने एक कांच की सीशी में भरके इसे स्टोर करके रख लेना है फिर जब भी हमें कभी लगाना है तो हम इसे लगा लेंगे जब लगाना है तो उसके बार आपने लगा लिए और एक चुटकी सिंदोर मिलाके अल बना लेज़े और ये हमारा अलता एकदम रेडी है आप देख सकते हैं अब हम आप इसको पैरों में लगाके दिखाते हैं इसका कलर किता तक सुरत आएगा तो चलिए हम लगाते हैं इसे पैरों में अब हम हाथ पे आपको दिखा देते हैं इसका कलर कितना सुन्दर है अब जैसे ये थोड़ा सा डार्क होगा ये और टाइम होगा तो इससे और डार्क होगा ये आप देख सकते हैं इसका कलर कितना सुन्दर है और ये जैसे आपने तत्तक दानस के लिए हमारा यहां रखेडी है अब हम आपको एफट पैरों में लगार के दिखांए हैं विखियों आपको पैरों में लगा के दिखा रहे हैं हम खुद के पैरों में नहीं लगा पाएंगी क्यों यहीं कोई भी मन चाहर बिजैन बना लिजीए मैं ऐसे रखली एक डिजाइन बना दे रही हूँ जो मेरी फेवरेट है मैं खुद लगाती हूँ इसे अबस ऐसे आपको इसे कलर कर लेना है यह इसमें से आप भर दिजी यह बहुत अच्छी लगती है आप चाहे तो इसे राउंड भी बना सकती है आपको लगा के दिखाया यह और डिजाइन आपको मैं बहुत अच्छी नहीं दिखा पाई हूँ बट अलता का कलर आप देखिए कि धिरी दरी जैसे डार्क हो यह मैंने यह लगाया था आप देख सकते हैं यहाथों में और यह पैरों में भी अब यह आलता कहीं भी नहीं कामने इसको लगाया है करीब दस में इसको लगाया रखना फिर भी आपको देखिए बिल्कुल भी कलर नहीं पेड होगा पैर उठाव बिटा पिल्कुल आप देख सकते हैं पानी एक्दम क्लीन है और आप इसे आदे गंटे लगा के छोड़ देंगे तो बिल्कुल इसका पक्का कलर हो जाएगा आप इस तरह अपने पैरों में आलता लगाएं और होम में डालता पक्का त्यार करें आप देख सकते हैं मेरे हाथों का भी कलर और यह भी तो अगर आपको मेरे वीडियो पसंद आया तो प्लीज लाइक करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें थै